और रंजीत मंडल के द्वारा आशुतोष पाठक को उठा करके जीप में साइड न देने के आरोप में ले जाया गया थाना में और उसकी पीट पीट के हत्या कर दी गई। जिस तरह से जलियांवाला बाग जो तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस में हुआ था, उस मोड में और निहत्थे जनता पर गोलियां बरसाया। किस आधार पर? आप पुलिस है, पुलिस सुपरिटेंडेंट हैं, आप आरक्षी अधीक्षक है, सिंघम का सिंघम तो गुंडा को लोग कहता है। और हमारा डिमांड है कि उन पर मुकदमा चलाया जाए, तीन सौ दो का मुकदमा चलाया जाए। बिल्कुल संरक्षण दिया है। बताइए कि इतना नि-, नि-, निरीह लोग मारे गए हैं और नीतीश जी उनका ट्रांसफर भी नहीं किए हैं।
नमस्कार, News4nation देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं ऋचा शर्मा। मुंगेर मामले को लेकर जो बवाल मचा था, हालांकि वो शांत है, लेकिन लोगों का आक्रोश जस का तस है, नाराजगी बनी हुई है। इस बीच हमारे साथ नेशन फर्स्ट डेमोक्रेटिक पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष डॉक्टर Kaushlendra Narayan जी हैं। उन, उन्होंने PIL दायर किया है। अब उनसे जानने की कोशिश करते हैं कि इतना आक्रोश क्यों है। सर, आपने PIL दायर किया है तो क्यों लगता है कि lipi singh दोषी हैं?
सर्वप्रथम तो ऋचा जी आपका आभार प्रकट करता हूं। और आपने क्वेश्चन किया कि आक्रोश क्यों है। आक्रोश कोई आज हम PIL दायर नहीं किए हैं। bihar में पहला मानवाधिकार आयोग में मैंने केस दर्ज किया, सिर्फ मुंगेर पर ही नहीं, जिस तरह से बिहपुर के थाना प्रभारी भागलपुर जिला में और रंजीत मंडल के द्वारा आशुतोष पाठक को उठा करके जीप में साइड न देने के आरोप में ले जाया गया थाना में और उसकी पीट पीट के हत्या कर दी गई। अस्पताल में जाते हैं, मर जाते हैं। अब समझिए उस लड़का का कि उसका माँ भी मर गए हैं, पिताजी लेक्चरर थे वो भी मर गए हैं, और उस शादीशुदा नौजवान था, कम उम्र था, पच्चीस छब्बीस साल का, एक डेढ़ साल का बच्चा है, क्या उसकी माँ पर बीत रहा होगा, परिवार पर बीत रहा होगा, और वहाँ पर भी मानवता सिसक कर रो पड़ रही है। दूसरी तरफ आप मुंगेर के कहे, आप देखिए ये पूरे भारत के इतिहास में पहली बार ऐसी घटना हुई है कि निहत्थे सिर्फ छोटे-छोटे बच्चे वो जुलूस लेके जा रहे हैं, पूजा जुलूस, माँ दुर्गा की मूर्ति का विसर्जन करने। उसमें मुंगेर की आरक्षी अधीक्षक ने तुगलकी फरमान जारी किया, जिस तरह से जलियांवाला बाग जो तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस में हुआ था, उस मोड में और निहत्थे जनता पर गोलियां बरसाया, जिसमें पच्चीस गायब हैं, आप सुन रहे हैं ना, पच्चीस तीस गायब हैं, जिसका कोई अता पता नहीं है। छः आठ का गोली लगा, एक नौजवान पोदार जी का लड़का मारा गया। कितना बच्चा है वो, इनोसेंट, क्या वो एक bihar के लिए वो कलंक की बात नहीं है? सरकार उसको प्रोटेक्ट कर रही है, उनको प्रोटेक्ट कर रही है lipi singh जी को। lipi singh के घमंड है कि हमारे पिताजी यहाँ सरकार के प्रबंधक हैं, मुखिया हमारे हैं, हमको कौन क्या बिगाड़ेगा। और बात भी ऐसा ही हुआ। ये कितना बड़ा देश के लिए दुर्भाग्य है कि सरकार हेलीकॉप्टर उतारती है वहाँ से लाने के लिए, उनको स्पेशल केस में दिखा रही है कि तुम चिंता मत करो, अभी चुनाव आयोग का है, फिर तो हम तुमको पोस्टिंग कर ही देंगे। एक जूनियर पदाधिकारी lipi singh, एक जूनियर आईपीएस, एडिशनल एसपी के रैंक में, और मुंगेर प्रमंडल, patna प्रमंडल और भागलपुर प्रमंडल का जो मुख्यालय जिला होता है, समझिए कि प्रमंडल टाइप का होता है, बड़ा जिला होता है, एक ही बार आप बाढ़ से उठाते हैं और मुंगेर में उनकी पोस्टिंग कर दिए हैं। और इस तरह से आज पब्लिक भी इसमें दोषी है। फिर पब्लिक नाम देने लगती है, भाई घुस गए कहीं तो लेडी सिंघम, क्या काहे का लेडी सिंघम भाई?
किस आधार पर? आप पुलिस है, पुलिस सुपरिटेंडेंट हैं, आप आरक्षी अधीक्षक है, सिंघम का सिंघम तो गुंडा को लोग कहता है और बाहुबली, और अगर एसपी को बाहुबली जनता कहे और डीएम को, तो यह दुर्भाग्य न देश का है। तो जनता की भी मनोवृत्ति बदलनी पड़ेगी। ये फेसबुकिया लोग जो करते हैं लेडी सिंघम, लेडी सिंघम, कुछ कोई सिंघम नहीं। ये लोग क्या करते हैं, सत्ता का दुरुपयोग कर करके और सत्ता के इशारे पर कार्य करते हैं और उसी के तहत ये दिखाने के लिए कि मैं इतना लाइन एंड लाइन ऑर्डर को कंट्रोल कर रहा हूँ, और उसमें निहत्थे जनता पर, निहत्थे बच्चे पर गोलियाँ चलाई है। यह bihar ही नहीं पूरे देश के लिए एक मतलब निगेटिव जो है उदाहरण बनेगा, निगेटिव।
बिल्कुल कौशलेंद्र जी, लेकिन अब तो उनको हटा दिया गया, डीएम को भी हटा दिया गया, तो अब क्या डिमांड है?
ऋचा जी देखिए, हमारा डिमांड है, हटाना क्या है, माने वो हटाने से कुछ होता है, चाहे सस्पेंड करने से, suspend suspension is not punishment. वो तुरंत चार दिन में रिलीज कर देंगे। अभी तो चुनाव आयोग का दर है, बवाल हुआ, लेकिन चुनाव आयोग के भी नियम के धज्जियां उड़ाए हैं, हेलीकॉप्टर उतारे हैं, हेलीकॉप्टर उतारे हैं lipi singh के लिए नीतीश जी और आरसीपी उनके पिताजी ने। और हमारा डिमांड है कि उन पर मुकदमा चलाया जाए, तीन सौ दो का मुकदमा चलाया जाए, क्योंकि उन्होंने निहत्थे जनता पर जिस तरह से गोलियां चलाई है, यह मानवता को तार तार करती है। और वर्तमान सरकार, खासकर नीतीश कुमार जैसे अपने को कहते हैं कि हम सुशासन बाबू के हैं, मुखिया हैं सुशासन की सरकार के, तो ये वर्तमान सरकार के मानसिक उत्प्लावना का परिचय दे रही है कि एक तो एसपी को ये हटा नहीं रहे थे, चुनाव आयोग के प्रेशर में वहाँ से वो हटाई गई है और वहाँ उनसे उनको लाने के लिए, एक मेहमानबाजी करने के लिए मंत्री को भेजा जाता है और वहाँ से हेलीकॉप्टर लैंड करा करके सुरक्षित उनको घर लाया जाता है। जो लग रहा है कि वो सिपाही थे, उनके पास आर्म फोर्स नहीं था, जो गाड़ी से नहीं आ सकते थे। तो ये, ये bihar के लिए बहुत बड़ा दुर्भाग्य है और हम मांग करते हैं कि उनको सजा होनी चाहिए, उनको जेल भेजा जाए। ऐसे ऐसे दो चार, एक छोटा सा चीज़ मैं उदाहरण आपको दे रहा हूँ। bihar में मैं गुप्तेश्वर पांडे जी का भी कार्यकाल को देखा हूँ एसपी के रूप में भी, डीएन गौतम साहब का देखा है, अमित कुमार एसपी इतना यहाँ ईमानदार एसपी थे patna के, उनको देखा है, ढेर सारे एसपी के देखे हैं, कुंदन कृष्णन जी का भी मैं patna में देखा, विकास वैभव जी का भी देखा, लेकिन कभी इन लोगों को मैं नहीं देखा कि हाथ में ए के फोर्टी सेवन लेकर के टूट पड़ रहे हैं सिपाही की तरह। ये सिपाही की तरह ए के फोर्टी सेवन लेके जाते रहे। यार ठीक है भाई, जंगल एरिया में रेड करने जाते हैं तो जरूरी है। एक नया कल्चर ये ती-, दो तीन आईपीएस को ऐसा देखने में आया है bihar में कि ये लोग स्वयं ए के फोर्टी सेवन और राइफल लेके दिखाते हैं पब्लिक में कि माने मैं बहुत बड़ा क्रिमिनल पर भारी पड़ा हूँ, जबकि ऐसी कोई, कोई बात नहीं है। अभी वर्तमान वहाँ एसपी गए हैं एम एस ढिलो जी, बहुत अच्छे हैं। अभी वो, अ, सासाराम में थे, कभी राइफल लेके नहीं गया, पूरा ईमानदारी के साथ क्राइम को कंट्रोल कर लिए थे, जितना खनिज माफिया था सबको पकड़ करके बंद किए। और वहाँ इ-, इतिहास था कि वहाँ के थाना प्रभारी को तीन महीना में हटा दिया जाता था और ढिलो साहब ने दो दो साल तक रखा। तो ऐसे अफसरों के bihar में जरूरत है। जब तक भाई भतीजावाद और जातिवाद से प्रेरित होकर के आप अफसर की पोस्टिंग करेंगे तो क्राइम बढ़ेगा, क्राइम रुकेगा नहीं। और आप राइफल की गोली की नोक से क्राइम को रोक नहीं सकते हैं। उसके लिए वातावरण बनाना पड़ेगा, एक निष्पक्षता दिखाना पड़ेगा। अगर आरक्षी अधीक्षक और डीएम जैसा, जिलाधिकारी जैसा पद bihar में और वो भास्ट होकर काम करेगा तो पब्लिक में क्या मैसेज आएगा? हिंदुस्तान के लोग टॉप ब्यूरोक्रेट्स होते हैं, तो ये लोग जातिगत भावना से और अन्य भावना, धार्मिक भावना से
तो मतलब आपको लगता है कि दूसरा भी तरीका हो सकता था वहाँ पर सिचुएशन को कंट्रोल?
एकदम बिल्कुल। वहाँ देखिए क्या है, आप समझिए, आप एक बैग गोली कैसे चला सकते हैं? सर्वप्रथम नियम है, आईपीसी भी कहती है कि कोई भीड़ अगर बहुत आक्रामक है तो उसको आप पहले हल्ला से डराइए, डराने के बाद अगर नहीं पुलिस मानती है, आक्रमणकारी आंदोलनकारी नहीं मानते हैं, तो फिर उस पर रबड़ के गोली से आप एक कीजिए। उससे भी नहीं होती तो भीड़ को तितर बितर करने के लिए आंसू गैस छोड़िए, उससे भी नहीं मानती है तो पानी के फुहारा का बौछार कीजिए, उससे भी अगर नहीं मानती है तब अल्टीमेटम अल्टीमेटम दे करके और हवाई फायरिंग कीजिए, उससे भी नहीं मानती है तब चलता है गोली। अगर आप पर वो गोली चलाया है तब, चाहे मन उग्र आंदोलनकारी है तब भाई मजबूर पुलिस के लिए, लेकिन ऐसा तो कुछ मजबूरी है नहीं। तो इसको आप क्या कहेंगे हमको बताइए। ये जो एटमॉस्फेयर बन रहा है bihar के लिए कहीं से नहीं आया। नीतीश कुमार का पूरा निगेटिव जा रहा है, नकारात्मक जा रहा है। जो अहंकार में जी रहे थे उसकी धज्जियां इन्होंने lipi singh ने उड़ा दिया। और बचा खुचा जो था, कल की जो घटना है ये पूरे हिंदुस्तान में चर्चा है, लोग हंस रहा है कि कितना मतलब भाई ताकतवर एक lipi singh आईपीएस थी, चार दिन की आईपीएस है, इतना जूनियर आईपीएस है जो अपने बाप के ताकत से और मुख्यमंत्री को मैनेज करके जाति के आधार पर और हेलीकॉप्टर को लैंड करवा लिया है patna आने के लिए। तो ये क्या संदेश जा रहा है? जातिवाद की आग में पूरा bihar और धर्मवाद के आग में पूरा bihar जल जाएगा आने वाला समय में। जो पृष्ठभूमि ये लोग तैयार कर रहे हैं, जिस तरह से bihar का जो कल सीन आया है, lipi singh के हेलीकॉप्टर जो लैंड कराया गया है, उससे पूरा bihar में एक चर्चा है। bihar के साथ ही जितना भी मतलब सटे हुए राज्य हैं वहाँ भी चर्चा है कि इस तरह से एक सरकार जो है एक आईपीएस को बचाने के लिए किया।
बिल्कुल, आप बार बार आरसीपी सिंह जो उनके पिता है और जेडीयू से जुड़े हुए नेता है, उनका जिक्र कर रहे हैं, नीतीश कुमार के जिक्र कर, का जिक्र कर रहे हैं, तो ऐसा लगता है क्या कि नीतीश कुमार ने संरक्षण दिया है?
बिल्कुल संरक्षण दिया है। बताइए कि इतना निरीह लोग मारे गए हैं और नीतीश जी उनका ट्रांसफर भी नहीं किए हैं, झूठा झूठा खबर भी चलाए कि हम सस्पेंड कर रहे हैं। ये तो बचाने की एक प्रक्रिया थी। और इसमें बुरा मत मानिएगा, इसमें मीडिया वालों का भी चाल था, झूठा चला दिए लोग कि सस्पेंड कर दिया गया। कहाँ सस्पेंड है भाई? हम हाई कोर्ट में जो गए हैं, मानवाधिकार आयोग में गए हैं, तो इसी मुद्दा को लेकर के गए हैं कि देखिए ये लोग कैसे दिग्भ्रमित पब्लिक को करते हैं। पब्लिक का जो सेंटिमेंट था सरकार के प्रति, उसको दबाने के लिए ऐसा ये लोग करते हैं, दिखा दिए कि हम सस्पेंड कर दिए। चुनाव आयोग नहीं रहता तो lipi singh वहाँ वर्तमान आरक्षी अधीक्षक रहती, कितना रौद्र रूप पब्लिक पर होता। कल है परसों देखे होंगे कितना वहाँ के पब्लिक जो है से आक्रोशित हुई है, स्वतः स्वतः आक्रोशित, पूरा बाजार टूट पड़ा, पूरा जिला टूट पड़ा, क्या दशा हुआ। तो आप कितना को गोली मारिएगा? बारह करोड़ आबादी है bihar की, क्या पुलिस के राइफल से जो गोली निकलेगी बारह करोड़ मतलब घुसेगी सीना में, तब तो bihar पूरा नगण्य हो जाएगा, जनसंख्या खत्म हो जाएगा। माने जिसको कहते हैं कि नरसंहार हो जाएगा पूरा सृष्टि, माने bihar का जो ये है जनसंख्या समाप्त हो जाएगा, ऐसा है कहीं क्या? नहीं। तो ये सरकार को चाहिए कि lipi singh पर हत्या कराने का आरोप मतलब जो है उसके तहत उन पर मुकदमा 302 का दर्ज करें और उन्हें गिरफ्तार करें। ये मेरा डिमांड है सरकार।
तो लोगों में नाराजगी और साफ तौर पर जो आक्रोश है वो ज्वाला बनकर निकल रहा है। साफ तौर पे कहना है कि सस्पेंशन से काम नहीं चलेगा, lipi singh को जेल भेजना होगा, उन्हें फौरन गिरफ्तार करना होगा। देश और दुनिया के तमाम अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए News4nation। नमस्कार।